हेलो बच्चों, bhu एंट्रेंस एग्जाम का नोटिफिकेशन आ गया है और bhu यूनिवर्सिटी इंडिया की या इनफैक्ट बोले हम एशिया की एक लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी में आती है। और bhu यूनिवर्सिटी में कई सारे यूजी और पीजी कोर्सेज होते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि एक, बहुत सारे पीजी और यूजी कोर्सेज होते हैं। पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज जो आप ग्रेजुएट एग्जाम के बाद लेते हैं, और यूजी मतलब अंडर ग्रेजुएट यानी आप ट्वेल्थ एग्जाम के बाद लेते हैं। तो आप लोगों में से जिन्होंने अभी ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है वो लोग ऑब्वियसली यूजी प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसके लिए उनको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। और जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं या ग्रेजुएशन कर चुके हैं वो पीजी एग्जाम्स के लिए जा सकते हैं। तो मैं आपको एक शॉर्ट में समरी बताऊंगा कि किस तरह से आप एग्जाम फॉर्म भरें, क्या-क्या करना है। बट मैं आप सबको एक चीज बोलूंगा इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले कि आप जिस भी रिलेटेड कोर्स में एनरोल कर रहे हैं पूरी इंफॉर्मेशन पढ़ने के बाद ही रजिस्टर्ड करिए, क्योंकि यहां पर हम कुछ बेसिक कोर्सेज की बात जरूर करेंगे। अब जैसे मान लीजिए आपका ट्वेल्थ में सब्जेक्ट साइंस है, तो हो सकता है आप बीएससी ऑनर्स मैथ्स करना चाहें, केमिस्ट्री करना चाहें, बीए, बीकॉम, है ना। इधर आप अगर मान लीजिए सपोज पीजी कोर्सेज में जाते हैं तो एमसीए, एमबीए, एमए, बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं। तो इन कोर्सेज का मैं आपको एक आइडिया देता हूं। और bhu का वेट सभी लोग करते हैं, तो bhu का अब नोटिफिकेशन आ गया है, तो आप सब लोग रेडी हो जाइए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप गूगल पे जाइए और गूगल पे क्या टाइप करिए। कई बार आप गलत वर्ड टाइप करते हैं तो दिक्कत होता है, क्योंकि bhu का एग्जाम एनटीए कंडक्ट करता है, जिसका एग्जाम आईआईटी करता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जिसका एग्जाम नीट कंडक्ट करता है, वैसे ही bhu को भी एनटीए कंडक्ट करता है। तो आप सबसे पहले लिखिएगा bhu.nta। जैसे ही लिखेंगे सबसे पहला लिंक जो आएगा bhu NTA का, उसमें लिखा होगा bhuet.nta.nic.in। इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको देखिए bhu की एक ऑफिशियल वेबसाइट खुलेगी। जैसे ही ये ऑफिशियल वेबसाइट आए, बस समझिएगा ये इमेज के साथ आप देख के समझ जाएंगे कि ये bhu की आपने ऑफिशियल वेबसाइट खोल ली। अब इसमें आप देखेंगे तो यहां पर लिखा है रजिस्ट्रेशन फॉर bhu UET, मतलब अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस टेस्ट, यानी ये ट्वेल्थ के बाद के लिए है। रजिस्ट्रेशन फॉर bhu PET मतलब पोस्ट ग्रेजुएट एंट्रेंस टेस्ट। फिर इसका ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, देखिए लिखा है इंफॉर्मेशन बुलेटिन यूईटी और इंफॉर्मेशन बुलेटिन पीईटी, ये दोनों चीजें बहुत क्लियरली दी हुई। तो अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा तो यहां जाना होगा, पर आपको पहले डिटेल बढ़नी होगी तो प्रोस्पेक्टस पे। तो मैं दोनों कोर्सेज का यूजी और पीजी का एक आइडिया देता हुआ चलूंगा, पूरे सेशन को सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा। जैसे आप में से कई बच्चे एमसीए देने वाले हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, कुछ ग्रेजुएट करने वाले हैं तो उनको क्या करना होगा, तो मैं बात करता हूं। तो जैसे ही मान लीजिए अगर हम यूजी प्रोग्राम में जाते हैं, तो यूजी प्रोग्राम में हम जाते हैं तो देखिए यहां पर आप जाएंगे यूजी प्रोग्राम में तो आपको एक इस तरह का प्रोस्पेक्टस खुलेगा जो 122 पेजेस का प्रोस्पेक्टस है। अच्छा, यूजी और पीजी दोनों की लास्ट डेट सेम है, इसलिए कोई डिफरेंस नहीं है, डिफरेंस कोर्सेज का है। तो जैसे ही इसको आप देखेंगे तो धीरे धीरे मैं आपके सामने इंस्टॉल करता हूं, 150 पेजेस बहुत होते हैं, तो उनका विजन क्या है, मिशन क्या है, वो सब दिखेगा। जो सबसे काम की चीज है, ये पूरा इंडेक्स दिया है टेबल पे, किस पेज पे आपको क्या मिलेगा, मीडियम क्या है, ड्यूरेशन इंटरेस्ट टेस्ट का क्या है, शेड्यूल क्या है, ये सारी चीजें मिलेंगी। थोड़ा नीचे जाइएगा तो जब आप नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको यहां पर सब उनके शॉर्ट फॉर्म्स दिए हुए हैं कि किसका क्या मतलब है। आगे बढ़िएगा और मैं आपको बताता हूं, ये सबसे काम का है। देखिए, सबसे पहले आप सब लोगों को ये पता होना चाहिए कि एग्जाम कब देना है, तो important information and date as a glance, ये चीज सबसे काम की है और ये यूजी और पीजी दोनों के लिए सेम है, बस अंतर क्या बताता हूं। तो आप जैसे ही जाएंगे date, fee, detail and application, ठीक है, तो online registration and submission application form 14 अगस्त यानी आज से लेके 6 सितंबर तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फिर से सुनिए, 14 अगस्त से लेके 6 सितंबर तक, इसका मतलब जब 6 सितंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे तो एग्जाम के सितंबर एंड में या फिर अक्टूबर में होने के चांसेस हैं। और बहुत सारे प्रोग्राम और बहुत सारे पेपर होते हैं, तो आपका पेपर किस दिन आएगा ये आपको पता चलेगा। अच्छा, इसके लिए भी उन्होंने बहुत क्लियर दिया है। अच्छा, अगर आपने यह रजिस्ट्रेशन किया तो लास्ट डेट फी की सबमिशन की 7 है, अगर बाई चांस 6 तक नहीं हो, पर मैं आप सबको एक सजेशन दूंगा, 14 से 6 अगस्त सितंबर तक का टाइम है, उसके बीच में आप कभी भी फिल कर दें। थोड़ा सा नीचे बढ़ाइए, थोड़ा सा, नहीं नहीं ऊपर। अब देखिए यहां पर ध्यान देंगे तो bhu की फी है जनरल कैटेगरी ओबीसी की 600, सेम वही फी यूजी के लिए भी है, एससी एसटी के लिए 300। और थोड़ा सा आगे बढ़े हम तो आपको अगर कोई करेक्शन करना हुआ, correction editing in the particular of the application form online only, वो है 8/9, यानी 8 तारीख से लेके 12 तारीख तक आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। कोशिश करिए कि करेक्शन ना करना पड़े। कई बार लोग क्यों करेक्शन होते हैं मैं बताता हूं। जैसे मैं आपको है ना पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा, पर मैं आपको जो बोलूंगा वो ध्यान से सुनिए कि अगर आप फॉर्म भरने वाले हैं तो ये 122 पेज का प्रोस्पेक्टस नहीं भरना, इसमें मेन चीज पढ़ने के भरने पढ़ने के बाद, रीड करने के बाद आपको अपने कोर्स से रिलेटेड चीज पे जाना है। ओके, तो जैसे यहां पर गए, अब इसमें इन्होंने दिया है कि download the admit card by candidate NTA website, announce letter through website, यानी अभी इन्होंने एडमिट कार्ड का कोई अनाउंस नहीं किया, वेबसाइट के थ्रू पता चलेगा। मॉडल एग्जामिनेशन पता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, pen and pencil as required, depend on, ठीक है ना, तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन बिल्कुल क्लियरली दिया, MCQ, duration refer for chapter 4, मतलब हर एग्जाम की ड्यूरेशन अलग अलग होती है, तो यहां पर उन्होंने क्लियरली दिया। डेट ऑफ एग्जामिनेशन शेड्यूल, अभी एग्जाम डेट नहीं आई है, फॉर्म फिलिंग डेट आई है, बी केयरफुल, एग्जाम डेट नहीं आई है, फॉर्म फिलिंग डेट आई है। इसका मतलब है, मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं एग्जाम डेट के चांस हैं कि हो सकता है ये सितंबर एंड में हो, हो सकता है अक्टूबर में हो, and depend on third wave, Covid condition, so many reasons, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने अभी डेट नहीं दी है। एग्जामिनेशन सेंटर भी इंडिकेट करेगा। तो इस तरह से आप इसके नीचे जब जाएंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी। बिल्कुल वैसा ही पीईटी के लिए होता है, यानी पीईटी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट एग्जाम, इसका भी सेम प्रोसेस है। एक बार मैं आपको एज अ ग्लांस बता देता हूं कि इस पेज पर आपको सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, पीजी में काफी जगह एलिजिबिलिटी की दिक्कत होती है इसलिए इस पे थोड़ा वर्क करते हैं, अबाउट एग्जामिनेशन सब कुछ आपको मिलेगा। जब आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको एक और चीज मिलेगी जो सबसे मेन चीज है, यहां पे रुक जाइए। अब देखिए फिर से वही बात आ गई कि क्या चीज है जिसको ध्यान रखना है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 14 अगस्त से 6 सितंबर तक भरे जाएंगे, यानी सेम वही बात दी है जो पीजी में दी है और यूजी में दी है वही पीजी में। 7 को आप तक फी जमा कर सकते हैं और फी का भी बिल्कुल सेम वही 600 400 है। 8 से लेके 12 तक एडिटिंग कर सकते हैं। ड्यूरेशन आप देखिए, अब यहां पर फिर क्लियरली लिखा है mode of examination CBT, pattern of examination MCQ, duration as per a rule chapter 4 में दिए, हर एग्जाम के ड्यूरेशन अलग अलग होते हैं। एग्जामिनेशन शेड्यूल एडमिट कार्ड में बताएंगे, timing as slot per day वो भी एडमिट कार्ड में होगा, एग्जामिनेशन सेंटर एडमिट कार्ड में होगा, यानी ये भी अभी हमें क्लियरिटी नहीं है। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, जरा पीजी के कुछ कोर्सेज के बारे में हम देखते हैं। तो आपको मैं कुछ चीजें बताता हूं कि क्या इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे अक्सर आप जैसे मान लीजिए एमसीए के बारे में जानना चाहते हैं तो वो भी बताता हूं। आप इस प्रोस्पेक्टस को पर पूरा देखिएगा। आप देखिए जैसे कोर्स लिस्ट आई है तो कोर्स में क्या है, एमएससी फिजिक्स, एमएससी केमिस्ट्री, सब कुछ दिया है। इंटेक कितना है, कोर्स का कोड क्या है, तो थोड़ा नीचे करिए। ये इस तरह से धीरे धीरे आप देखेंगे तो आपको पेज नंबर 10 पे दिया है। थोड़ा और नीचे करिए, ये देखिए। आप जैसे अक्सर कई बच्चे मुझसे एमसीए के लिए जानना चाहते हैं तो एमसीए के लिए department of computer science, Rajiv Gandhi south campus, दो कैंपस हैं, 57 और 25 टोटल सीट्स हैं। 57 मेन कैंपस में है और राजीव गांधी में 25 सीट्स हैं। इसका कोर्स क्या है, कोर्स कोड है 492। इसी तरह से एमएससी, एमएससी इन बायोलॉजी, इस तरह से सब कुछ दिया हुआ है। तो अब इन समरी में एक बात बोलना चाहूंगा, और जैसे मैंने आपको बताया कि मेन वेबसाइट पे ये क्लिक करने पर आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन खुलेगा, ये क्लिक करने पर आपको यूजी या पीजी के रजिस्ट्रेशन खुलेंगे। जैसे ये यूजी का है और ये पीजी का है, तो ये आप ध्यान रखिए, यहां से जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इन जनरल अब एक बार मैं फिर बात बताऊं कि सबसे पहले आपको करना क्या है कि गूगल की वेबसाइट, गूगल पे जाके bhu.nta पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये मेन वेबसाइट जब खुलती है, जिसका कोड है bhuet.nta.nic.in, जहां पर आपको रजिस्ट्रेशन और इंफॉर्मेशन बुलेटिन मिलेगा। तो आप फॉर्म भरने से पहले, चाहे आप एमसीए कोर्स के लिए भर रहे हैं, चाहे आप पीजी के अदर कोर्सेज के लिए, चाहे यूजी के कोर्स के लिए, यूजी के अदर कोर्सेज के लिए, ढेरों कोर्स हैं, और बहुत अच्छे कोर्सेज हैं। और BHU से इन कोर्सेज के बाद एक जो डिग्री मिलती है उसके वजह से जॉब लगना थोड़ा आसान होता है। आप पीजी या यूजी किसकी डिग्री लेते हैं तो ये अच्छे कोर्सेज हैं। तो ट्वेल्थ स्टूडेंट जो ट्वेल्थ में अपेयरिंग थे, आप किसी भी बैकग्राउंड के हों, आपके लिए कोई ना कोई ऑप्शन है, चाहे आप कॉमर्स हो, चाहे आर्ट्स हो, चाहे जो ऐसे ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए। और एमसीए स्टूडेंट भी ध्यान रखें कि कोर्स BHU का एमसीए से आप एमसीए से एमसीए आप कर सकते हैं BHU से। और मैंने आपको सारी डिटेल बताई। बस आप सबको एक बात बोलूंगा, फॉर्म भरने से पहले एक बार पूरा इंफॉर्मेशन बुलेटिन को पढ़िए, रिलेटेड टू इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन और रिलेटेड टू आवर कोर्स, अपने कोर्स से फिर जाके रजिस्ट्रेशन करिए। 6 सितंबर तक के लिए आपके पास टाइम है, सफिशिएंट टाइम है, इस बीच में आप फॉर्म भर सकते हैं। आप में से कई बच्चे ये पूछेंगे मुझसे क्वेश्चन कि सर अभी NIMCET का रिजल्ट 20 को आने वाला है, क्या करें? मैं बोलूंगा आप ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को भरिए, क्या जल्दी है, क्योंकि आपके रिजल्ट के बाद भी आप इसका प्लान कर सकते हैं, ये अच्छी बात है। तो आप सब लोग इंफॉर्मेशन केयरफुली पढ़िएगा और उसके बाद फॉर्म भरिएगा। All the best, thank you.